हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? ये पोहा दही के साथ, पता नहीं मैंने पहले शायद आपको दिखाया नहीं दिखाया, क्योंकि ऐसा हो गया ना मुझे याद ही नहीं आ रहा था। फिर मैंने सोचा चलो मैं ये क्लिप शेयर कर देती हूँ। हाँ, यहाँ से देखिए मैंने भेलपूरी का पैकेट लेकर आई थी, ये पैंतीस रुपये का मिला था, थोक की दुकान से सस्ता मिल गया था मुझे। तो मेरे को भेलपूरी खाना बहुत पसंद है, लेकिन मैं बाज़ार की भेलपूरी नहीं, मैं घर पे ही बना लेती हूँ, प्याज टमाटर ऐड करके, हरी मिर्ची, और अच्छा लगता है। मीन्स कभी कुछ ऐसा हो ना चटपटा कुछ खाना है तो ये भेलपूरी मैं ज़रूर खाती हूँ। तो इसके तीन चार पैकेट मैं ना ला कर रख लेती हूँ और मेरा चल जाता है, कभी भी मन हो महीने में एक दो बार मैं बना लेती हूँ। ये मेरी जो भेलपूरी वाली जो रेसिपी थी, ये मेरी जैसे वेट लॉस जर्नी शुरू होने से पहले की वीडियो थी, वो मतलब मैंने खाई थी। अब तो देखो आज क्या तारीख है, आज मेरी वेट लॉस जर्नी का पहला दिन है, तो ये है तारीख बीस तारीख, संडे का दिन है। तो अब तो मैं बिल्कुल देखो डाइट प्लान बिल्कुल अच्छे से फॉलो कर रही हूँ, और जो भी मेरा डाइट प्लान रहता है कि मैं अगले दिन क्या खाना है वो मैं अपनी चैनल की कम्युनिटी में शेयर पहले ही एडवांस में कर देती हूँ। इसका मतलब मैं पहले ही एक दिन पहले पूरा अच्छे से लिख कर अच्छे से वो बनाती हूँ कि मुझे सुबह क्या खाना है, अगले दिन दोपहर को लंच में क्या खाना है, रात को डिनर में क्या खाना है, ताकि मैं कुछ भी चीट फूड या कुछ भी आ, मतलब होता नहीं कि कबाड़ ना खाऊं। मैं पूरा वो लिखती हूँ, पहले रिसर्च करती हूँ गूगल पे कि किस किस रेसिपी में कितना ऑयल जाता है, कितना तेल जाता है, कौन सी रेसिपी में कितनी कैलोरीज जाती हैं, ताकि उस हिसाब से ही मैं खाना खाऊं। ताकि मेरी मेरा एक रहता है कि मेरे को ये है कि मेरे को बारह सौ बारह सौ या तेरह सौ इससे ज़्यादा की कैलोरीज पूरे दिन में नहीं लेनी है, इंटेक करनी है। तो उस हिसाब से ही मैं अपना जो ये डाइट प्लान फॉलो करती हूँ। और मैं एक्सरसाइज करने का टाइम बताऊँ, मैं रात को ही कर पाती हूँ। रात को जैसे साढ़े छः सात बजे जब मैं अच्छे से फ्री हो जाती हूँ, मेरे घर के सारे काम निपट जाते हैं, उसके बाद मैं अपना एक्सरसाइज करती हूँ। तो एक्सरसाइज भी मैं देखो पूरी जो मेरी पाँच महीने की वेट लॉस जर्नी है उसमें एक जैसी एक्सरसाइज मैं नहीं करूँगी, जैसे हर चार पाँच दिन बाद मैं चेंज करती रहूँगी। फ़िलहाल जो मैंने एक्सरसाइज पहला दिन मैंने अपनी वेट लॉस जर्नी का शुरू किया है, तो मैंने डिसाइड किया है कि मैं एक घंटा वॉक करूँगी सीढ़ियों पे। मतलब मेरे घर के साथ में सीढ़ियाँ हैं, आपने देखी होंगी, तो उन सीढ़ियों पे पूरी सीढ़ियाँ नहीं चढ़ूंगी कि आप सोचो नीचे से पूरा सेकंड फ्लोर तक जाऊँगी, नहीं ऐसा नहीं है। मतलब बस एक थोड़ी सी सीढ़ियाँ हैं, मतलब ये लगा लो दस बारह सीढ़ियाँ हैं, बस इतनी हैं। तो दस बारह सीढ़ियाँ जैसे एक बार ऊपर जाऊंगी, एक बार नीचे, फिर ऊपर फिर नीचे, इस तरीके से मैं राउंड्स लगाऊंगी। और कितनी लगाऊंगी मैंने सोचा है एक घंटा। और अगर मैं पूरा लगातार नहीं कर पाई एक घंटा, देखो बहुत ज़्यादा हो जाता है, सीढ़ियों पे पाँव दुखने लग जाएंगे, तो मैं बीस बीस मिनट के तीन सेट लगाऊंगी। जैसे मान लो मैंने बीस मिनट ऊपर नीचे ऊपर नीचे वॉक करी है, मतलब मैं एक तरीके से पैदल चलूँगी, लेकिन ज़मीन पर नहीं, मैं सीढ़ियों पे पैदल चलूँगी। तो बीस मिनट का एक राउंड, एक, एक मेरा जो हो जाएगा मतलब पूरा सेट। उसके बाद फिर मैं क्या करूँगी, पाँच दस मिनट का ब्रेक ले लूँगी। जैसे मैंने दस मिनट फिर नॉर्मल जैसे प्लेन बाहर जैसे घर के बाहर वॉक कर लेती हूँ। और मेरे को, मैं ज़्यादा दूर जाने की मेरे को ज़रूरत ही नहीं पड़ती है। मेरे घर के बाहर ना पूरा आपको पता है ये रोड है ना सड़क, यहाँ पे कोई ट्रैफिक जैम नहीं होता, कुछ नहीं होता, और आपकी सोसाइटी है तो आप घूम सकते हो। तो मैं आराम से यहाँ पे जैसे दस पंद्रह मिनट घूम ली, उसके बाद जैसे मुझे फील लगा कि हाँ पानी वानी पी के मेरे को अब लगता है मैं और कर सकती हूँ, फिर बीस मिनट, फिर बीस, इस तरीके से तीस सिक्सटी मिनट मैं सीढ़ियों पे पैदल चलूँगी ना तो मेरे पेट पे जोर पड़ेगा, क्योंकि जैसे आप सीढ़ियों पे मेरी वैसे भी चलने की आदत बिल्कुल नहीं है, क्योंकि मेरा ग्राउंड फ्लोर पे घर है, तो बिल्कुल होता है ना कि सीढ़ियाँ नहीं चढ़ रही तो वही चीज़ है ना, आपका स्टेमिना मेरा बिल्कुल ज़ीरो हो चुका है। तो मैं क्या करूँगी, सिक्सटी मिनट की ये एक्सरसाइज करूँगी। इसके अलावा जैसे मान लो आधा चालीस मिनट मेरी वॉक हो जाएगी, जैसे घर के सामने ही कर लूँगी थोड़ा थोड़ा, जैसे पैदल चल ली, टहल ली। और ट्रस्ट मी कल मतलब थोड़ा मुझे बहुत पसीना, मतलब इतना ज़्यादा तो नहीं आता, लेकिन अच्छे से एक्सरसाइज करो ना जैसे पूरी मेहनत से, तो थोड़ा बहुत पसीना मुझे आ जाता है, वरना स्वेटिंग मुझे इतनी ज़्यादा वैसे होती नहीं है। और ये देखो जी, बाकी देखो नॉर्मल रूटीन के जो काम है, आप लोगों की भी बात सही है, देखो उससे वजन कम नहीं होता है। आप भी जैसे हाउस वाइफ होंगी, लेडीज़ होंगी, आपने देखा है आप घर के काम ना पता है कहीं ना कहीं आप करते ज़रूर हो, बट उससे बिल्कुल वो वेट कम नहीं होता, उतने पे रहता है। तो क्योंकि वो ना सारा मतलब हम खाते पीते भी रहते हैं उस हिसाब से, तो है ना दोनों चीज़ें हैं। देखो एक्सरसाइज जो है, देखो मेरे से, मेरा बताऊँ मेरे से नहीं जा सकती, मैं जिम नहीं जो मतलब पैसे दे रखे हैं जिम के, लेकिन मैं नहीं जा सकती जिम, मेरे को घर पे रहकर ही मैं अपना वज़न कम करूँगी। और मैं इस बार बहुत ज़्यादा सीरियस हूँ और अपनी एक्सरसाइज और अपनी ये है, मैं इसको बिल्कुल नहीं छोड़ूंगी। अगर मैंने सोचा है ना इस बार की निधि मैंने शुरू किया है तो इसको ख़त्म करना है, मुझे फिफ्टी एट के जी फिफ्टी सेवन पे लेकर आना है, बीस किलो वज़न कम करना है पाँच महीने में। तो ऑन एवरेज मुझे चार किलो हर महीने मुझे कम करना पड़ेगा, कम वज़न। और चार किलो का मतलब है कि मुझे हर हफ्ते एक किलो वज़न कम करना है, जो कि बहुत छोटी बात नहीं होती है, क्योंकि जो लोग वेट लॉस करते हैं उनको पता है यार महीने में तो छोड़ो एक किलो भी कम नहीं होता है कईयों का तो। और मेरा वज़न भी ऐसा ही है, बहुत स्ट्रक सा हो चुका है। तो अपनी बॉडी को ना मतलब हर तरीके से, और इसके अलावा बहुत सारी किताबें हैं वो भी पढ़ रही हूँ, जितना मुझे समझ में आ रहा है ना, लेकिन आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हो क्योंकि मैं आपको कुछ गलत एडवाइस नहीं दूंगी। अगर आप मेरी एडवाइस भी मानते हो ना कि हाँ निधि, तो मैं आपको अच्छी अच्छी एडवाइस दूंगी, जैसे रस्सी कूदना कैसे कर सकते हो, मतलब मैं आपको दिखाऊंगी भी, प्रॉपर शॉर्ट्स भी बनाऊंगी, और मैं हर जितना हो सके आपको ना रिजल्ट ला के दिखाऊंगी, और मैं प्रूव कर दूंगी कि जो लोग मुझे कहते हैं ना कि निधि आप नहीं कर सकते हो, उनको मैं दिखा दूंगी कि हाँ निधि कर सकती है अपना वज़न कम। और मेरा वेट ना सिर्फ और सिर्फ मेरे डिप्रेशन की वजह से बढ़ा है। मैं बहुत टेंशन और स्ट्रेस वाली लाइफ मैंने पिछले दो, दो साल तो छोड़ो चार साल से बिताई है। तो बीच में मेरा वज़न ठीक था, चौंसठ पे था, लेकिन फिर मेरा वज़न ना एकदम से चॉकलेट खाती थी तो मतलब मेरे को क्या हो जाता था, मैं बहुत ज़्यादा एकदम से मेरे को ना टेंशन हो जाती थी, और जैसी मुझे टेंशन होती थी ना, मैं दुकान से जाके दो कहीं चॉकलेट ले आती थी और बैठ के आराम से रात को खाती रहती थी अकेली। तो वो अकेलापन, loneliness, depression, anxiety, tension, stress, इन सब ने मिल के ना मेरा वेट ना काफ़ी ज़्यादा बढ़ा दिया, काफ़ी नहीं बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया है। बट अब मैं अपने आप में ना पता है बहुत कोशिश करती हूँ कि मैं रिलैक्स रहूँ, किसी भी तरीके की मैं टेंशन ना लूँ।
आराम से चिल होके अपने घर के काम करूँ, अपने बच्चे पे ध्यान दूँ और अपनी हेल्थ पे भी ध्यान ध्यान दूँ। तो यहाँ पे देखो ये ना थोड़ा सा मैं झाड़ू लगा रही थी क्योंकि अब देखो कारीगर भैया लोग कल चले गए थे काम करके। तो अब मेरा जो मेन मोटिव है, अब है मेरे को घर की साफ़ सफाई। अब लग के धीरे धीरे जैसे कमरा मैंने कर लिया, सोने लायक आपने देख ही लिया, इतना कर दिया कि भाई सेट हो गया है कमरा। उसके बाद जैसे ये मेरा आगे का एरिया, ये भी मैंने थोड़ा बहुत झाड़ू लगा दिया, जैसे पौधों में पानी दे देती हूँ थोड़ा।
तो इधर हमारा प्याज फ्राई हो रहा है। प्याज के बाद टमाटर ऐड कर दिए हैं। तो इधर टमाटर भी हमारा अच्छे से गल गया है। अब हम इसमें ऐड कर देते हैं पोहा। तो इधर पोहा बन के तैयार हो गया है।
और ये भी लाइव एग्जांपल है। देखो मैं ना खाने में ना सब्जी में घी तेल ज़्यादा ऐड करती थी। देखो ना मैंने कितना तेल ऐड किया था इसमें भी पोहे में। लेकिन ना देखो विहान मेरा बेटा है, वो तो देखो बढ़ती उम्र है, वैसे भी वो कमज़ोर सा ही है, तो उसके खाने में तो अगर मैं घी तेल ज़्यादा भी डाल रही हूँ तो भी चलेगा, लेकिन मेरे लिए नहीं, क्योंकि मुझे कम करना है वज़न। इसीलिए अब मैं अपना खाना अलग बनाऊँगी और मैंने चावल बिल्कुल ही नहीं खाने हैं मुझे इस वेट लॉस जर्नी में, मैंने बिल्कुल छोड़ दिया अगर कभी एक आधी बार मन कर गया तो कर गया, खा लिया, लेकिन वैसे मैंने बस ये सोचा है मैं पूरे दिन में ना तीन रोटी खाऊँगी। जैसे सुबह दो रोटी खा ली जैसे नौ दस बजे, दिन में शाम को एक जैसे तीन चार बजे जैसे लंच टाइम में एक रोटी खा ली बस। मतलब तीन रोटी से मैं कम नहीं करूँगी कि मैं दो खाऊँगी या एक खाऊँगी। देखो तीन रोटी इतनी तो चाहिए है। देखो यार मेरे, मैं मतलब एज अ अडल्ट काम करते हैं घर पे, है ना पूरा। तो इस तरीके से तीन रोटी खाऊँगी, इसके अलावा एक गिलास दूध ज़रूर पीऊँगी अपनी पूरी डाइट जो मतलब मेरी चलेगी, और दाल भी ज़रूर खाऊँगी एक कटोरी रोज़। मतलब किसी तरीके की ना जैसे हेल्थ में जैसे बॉडी में कमी नहीं होनी चाहिए कि ना ये नहीं होना चाहिए ना कि आप कहो अरे निधि पतली तो हो गई पर चेहरा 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 बिल्कुल मुरझा गया है। तो अपना ना फेस पे भी मैं ध्यान रखूँगी और जाके ना अभी हमारे यहाँ पे सेक्टर एक चार में ना वो मिलते हैं सप्लीमेंट से, सप्लीमेंट मतलब कैल्शियम आयरन वगैरह की टैबलेट्स मिलती है, मैं जाके ले आऊँगी क्योंकि जब तक मैं वज़न कम कर रही हूँ तो मेरे को लगता है देखो हो सकता हो मैं बहुत चीज़ें ना न्यूट्रिशन अच्छे से ना ले पाऊँ हर चीज़, क्योंकि आप कम खाना खा रहे हो तो उसमें उतने खाने में क्या पता उतना न्यूट्रिशन ना हो, तो आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा ना आपको थोड़ा सप्लीमेंट के तौर पे अगर आपको थोड़ा सा जैसे इस तरीके से आपको लेना पड़े, जैसे मैं आयरन हो गया कैल्शियम के कुछ टैबलेट्स ले लिए, थोड़ा थोड़ा मैं ना जैसे मल्टी मल्टी विटामिन्स के टैबलेट्स मैं खाऊंगी इन पाँच महीने में कुछ ना कुछ, या कुछ सप्लीमेंट्स मैं ज़रूर लूँगी ताकि बॉडी में कमी ना हो किसी भी न्यूट्रिशन की। बाकी अपना वेट कम करने के बाद अच्छा भी लगेगा, खुद को भी अच्छा फील होता है। तो यहाँ पे देखो मैंने सारे इस एरिया में झाड़ू लगा दिया था, पौधों में पानी दे दिया था। उसके बाद चलो जी मैं अब कूड़ा फेंक के आ रही थी क्योंकि मैंने कहा ये शाम को ही फेंकती हूँ और बाहर का काम ना या तो सुबह कर लो उठ के जल्दी या शाम रात को करती हूँ मैं। दिन में गर्मी बहुत हो जाती है। फिर ये पपीता है, मैंने विहान को कट करके खिलाया था शाम सी को इस तरीके से, क्योंकि वैसे पोहा खिला ही दिया था, फिर थोड़ा सा पपीता खाया था। और ये आ गया अगला दिन, सुबह का दिन। तो आज मैं उठी थी सुबह सवा सात बजे, क्योंकि विहान की थी स्कूल की छुट्टी, क्योंकि संडे का दिन था। तो फिर मैंने कहा चलो निधि फिर दिन में हो जाती है अच्छी वाली गर्मी। तो मैं सुबह उठ के सबसे पहले तो नहा ली, नहाने के बाद फिर बालों में कंघी करूँगी, कंघी बाद में करूँगी, पहले पौधों में अच्छे से मैं पानी दे देती हूँ। मैं रेगुलर पौधों में पानी दिया करूँगी। सर्दियों में तो चाहे आप दो दिन में एक बार दे दो चलता है, बट अभी क्या है ना मेरे पौधे देखोगे कई मुरझा से गए हैं। जैसे अभी एक था करी पत्ते का पौधा था मेरा, वो पूरा ख़राब हो गया। तुलसी का पौधा दोबारा से देखो सारे नया उगाया है बिल्कुल बढ़िया। तो एक दो पौधे मेरे ख़राब हो गए, बट जितना बचा हुआ है इनको संभाल लेती हूँ। खाद भी रखी है, खाद भी देखो एक आधे दिन में मैं दे दूँगी इनको पौधों को, क्योंकि हर महीने ना एक बार पौधों को खाद ज़रूर देनी पड़ती है, अदरवाइज़ पौधे बिल्कुल मुरझा जाते हैं, क्योंकि देखो पौधों को भी तो न्यूट्रिशन चाहिए होता है ना। तो चलो आपसे फेस टू फेस मिलती हूँ अब।
हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? शाम के बज रहे हैं पाँच। मेरा बेटा बाहर खेल रहा है, प्ले कर रहा है। बट देखो एक चीज़ तो मुझे बिल्कुल भी समझ नहीं आती है। मेरी देखो सिंपल वीडियोस जा रही हैं अभी पिछले कुछ दिनों में। देखो मेरे ख्याल से पिछले चार पाँच दिन से लगभग लगा लो मेरी सिर्फ वॉलपेपर्स वॉलपेपर्स की ही वीडियोस जा रही हैं टॉपिक, और कुछ नहीं आया, कोई किसी और टॉपिक पे बात भी नहीं हो रही है, नॉर्मल वीडियोस जा रही हैं। उन पर भी मेरी वीडियोस पे एक, एक दो कमेंट ऐसे आए, मैंने हटाए। मतलब वही ससुराल के ऊपर, मतलब मेरे को पिंच करते हैं यार बार बार, होता नहीं गुस्सा दिलाने की मुझे कोशिश करते हैं जा, जान करके, मतलब उनका नाम लेके ना ससुराल वालों का, अच्छा ससुराल में ढाई साल कैसे निकाल दिया, अच्छा हुआ तेरे को निकाल दिया ससुराल वालों ने, मतलब इस तरीके के कमेंट। मतलब मेरा उन देखो मेरा मैं उनके बारे में बात नहीं कर रही ना, मतलब एज सच आप खुद देखो नॉर्मल मेरी वीडियोस जा रही हैं, उनके ऊपर भी धक्के से, ताकि मेरे को गुस्सा आए मैं कुछ बोलूँ, है ना, धक्के से बिना काम के, जब बात ना कुछ लेना ना देना, मतलब अपनी वीडियोस बना रही हूँ, अपना काम दिखा रही हूँ, उसके बावजूद भी धक्के से मतलब पीछे पड़ने वाली बात हो जाती है कई लोगों की, कि मतलब होता नहीं जान करके इस तरीके से बोलना। मुझे पता है। और अभी तो देखो बहुत आएंगे लोग, क्योंकि देखो विहान की जो दादी है उन्होंने बोला हुआ है कि वो दिवाली से पहले यहाँ आएंगे विहान से मिलने। अब देखो आते हैं नहीं आते हैं वो मैं नहीं बोल सकती हूँ, ठीक है, क्योंकि उन्होंने अब बोल दिया तो इसका मतलब मुझे नहीं पता ना आएंगे नहीं आएंगे। उन्होंने, मैंने तो जस्ट उन्होंने बोला कि वो आएंगे, मैंने आपको बता दिया कि वो कह रहे हैं विहान से मिलने आएंगे, मैंने दिवाली से पहले, बस इतनी बात हुई। उन्होंने बोला ये लाएंगे वो लाएंगे, बोर्नवीटा लाएंगे, ऐसे वैसे मैंने बता दिया, ठीक है।
पर मुझे पता है उस टाइम अगर वो आएँगे तो मेरे पास, मेरे पीछे कितने कमेंट्स मेरे को पता है ना कमेंट में कमेंट करके, होता नहीं मेरा दिमाग ख़राब करने के लिए, मुझे पिंच करने के लिए, मुझे गुस्सा दिलाने के लिए बहुत बहुत कमेंट्स आने वाले हैं। मुझे ये चीज़ तो बहुत अच्छे से मैं तैयार हूँ उस चीज़ के लिए तो कि अच्छा ऐसा था, वैसा था, निधि तुम ऐसे क्यों कर रहे हो, तुम वैसे क्यों कर रहे हो, पुरानी चीज़ें, ये वो चीज़ें। मैं उस चीज़ का आज एक वीडियो में इस चीज़ में जवाब देना चाहूँगी कि देखिए मेरा ये मानना है कि देखो, मेहमान हमेशा भगवान के समान होता है, ठीक है? हमेशा इज़्ज़त देनी चाहिए। घर आए, हर इंसान जो आपके घर में आया है ना, उसको सम्मान सम्मान और इज़्ज़त, रिस्पेक्ट देनी चाहिए। मेरा वो नेचर नहीं है कि हाँ देखो कि अब मैं चार साल पुरानी बातें लेके बैठूं कि हाँ आपने ये किया था, मैंने ये किया था, ये हुआ था, वो हुआ था, छोड़ दो ना, पुरानी चीज़ें जाने दो, कोई नहीं, है ना? वो अब मेरा देखो, वो मुझे कुछ नहीं कह रहे हैं। मेरे को मैं एक बात बता रही हूँ, देखो चलो जो बेटर था, जिसके साथ था वो था, बट मे विहान की दादा दादी ने पिछले आई थिंक एक एक साल हो चुका है, एक साल से पिछले एक साल में ना मुझे कभी कुछ नहीं बोला, कुछ भी किसी चीज़ के लिए मुझे ना सुनाया, ना बोला, ना कुछ भी नहीं कहा मुझे। जब वो मुझे नहीं कुछ कह रहे तो it's okay ना, it's fine, फिर मेरा क्या मतलब बनता है, आप समझो ना वो चीज़। तो कोई बात नहीं, वो मुझे कुछ नहीं कहते कि तू ये कर, तू वो कर, ऐसे कर, वैसे कर, वो मुझे कुछ नहीं सलाह देते, ना कुछ मशवरा देते। अगर वो वीडियो कॉल भी करते हैं, बस बच्चे को देखते हैं, ठीक है, विहान से थोड़ी देर बातें कर लेते हैं बस, और फिर फ़ोन रख देते हैं, ठीक है। ऐसा कुछ तो नहीं है ना, आप समझ रहे हो वो चीज़। तो वो चीज़ मैं आप लोगों को समझाने वाली हूँ। देखो कुछ ऐसे, देखो इस तरीके से देखो अगर चल रहे हैं जैसे चल रहे हैं चलने दीजिए, है ना। मुझे नहीं है आज के टाइम में उन लोगों से कोई भी शिकायत। मैं ये बात वीडियो में बहुत बार बोल चुकी हूँ कि मैं आज के टाइम में किसी से कोई उम्मीद या एक्सपेक्टेशन नहीं रखती। और मैंने देखो अगर मैं और पुराने ग्रजेस दिल में रख के क्या होता है ना, इंसान खुद बीमार पड़ता है, इंसान के अंदर टेंशन्स बनती है दिमाग में, तो चीज़ों को छोड़ देना चाहिए, मेरा मानना है। बस हाँ, आगे के लिए आप संभल जाओ, बस आगे के लिए आप थोड़े स्मार्ट बनो, बस इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं कह सकती। तो ये चीज़ है कि मुझे मालूम है वो आएंगे तो फिर कमेंट आएंगे, तो उस चीज़ के लिए मुझे मेंटली थोड़ा स्ट्रॉन्ग बन के चलना पड़ेगा, क्योंकि देखो मैं अपने घर में कलेश नहीं चाहती हूँ, मैं नहीं चाहती यहाँ पे झगड़ा झुगड़ा कलेश कुछ नहीं चाहती। मैं चाहती हूँ वो आएंगे, प्यार से आए, शांति से आए, आराम से, अच्छा है, उनका जितना दिन मन करता है वो रहें, विहान के साथ अच्छे से स्पेंड करे टाइम, ठीक है, बस। और क्या दिक्कत है, आप ये चीज़ सोचिए ना इस चीज़ के बारे में आप लोग। तो मेरे को कोई ऐसा नहीं है कि मैं पुरानी बातें लेके बैठूंगी, ये हुआ था वो हुआ था, ना जी ना भाई, मेरे को, मैं अभी बहुत सीरियस हूँ अपनी ये वेट लॉस जर्नी के लिए, और मैं उस पर पूरा अपना पूरा हंड्रेड परसेंट देना चाहती हूँ। और मुझे इतना सा भी लगेगा ना कि इस चीज़ से मेरा मतलब मेंटल पीस ख़राब हो जाएगा, तो मैं उस चीज़ से दूर भागूंगी, आप समझ रहे हो वो चीज़।
मैं अगर ऐसी कोई बात हो ही भी ना कि जहाँ पे मतलब बात दो बंदे बैठते हैं, चार बंदे बात तो करते करते बात निकलती है, तो कोई ऐसी बात, पुरानी बात उठेगी भी ना, मैं तो उठाने नहीं वाली, मैं साफ बोलती हूँ, क्योंकि मेरे को अपनी वेट लॉस जर्नी पे फोकस करना है। अगर मैं करूँगी, अगर पुरानी बातें अगर उठेंगी तो मैं साइड हो जाऊंगी, मैं उस, उस बात का हिस्सा नहीं बनूंगी। क्यों? क्योंकि यार मेरे को अभी अपना वजन कम करना है, मेरी अच्छी खासी मैंने जर्नी शुरू करी है, अगर ये डिस्टर्ब हो गई ना तो मेरे लिए मेरा नुकसान है इस चीज़ में। मुझे सिर्फ और सिर्फ ये अपना जो एक होता है जैसे अर्जुन की का एक वो था कि चिड़िया पे निशाना लगाना, है ना, तो उसी तरीके से बस मेरे को मछली की आंख ही देखनी है। मछली की आंख होती है, चिड़िया की आंख होती है, पता नहीं एक, ठीक है, जो चिड़िया की आंख होती है ना, मुझे उसी पर ही निशाना लगाना है, मुझे इधर उधर की चीज़ों पे डिस्टरबेंस नहीं चाहिए। मैं अपने जो लक्ष्य है ना उससे भटकना नहीं चाहती और किसी भी तरीके की डिस्टरबेंस मुझे नहीं चाहिए इस टाइम। तो मुझे अपना वेट लॉस मैं कर रही हूँ, मैं बहुत सीरियस हूँ, किताबें पढ़ रही हूँ, बुक्स पढ़ रही हूँ उस बारे में, तो मैं चाहती हूँ पॉजिटिविटी के साथ चलना इस टाइम। तो इस तरीके की चीज़ें आएंगी, मेरे को पता है, ज़्यादा तो कमेंट्स की वजह से मेरा दिमाग ख़राब होगा, मुझे पता है। तो हो सकता है मैं काम करूँगी उन दिनों, अगर वो आ-, वो आएंगी, मैं कुछ दिन कमेंट सेक्शन बंद कर दूंगी, इतना कर लूँगी ताकि वो होता नहीं, मैं माइंड से ज़्यादा इंसान डिस्टर्ब ना हो उन दिनों, है ना, ऐसे कर लूँगी दो तीन दिन चार दिन, बस कमेंट सेक्शन बंद कर दूंगी उन दिनों वीडियो का। तो चलिए जी ठीक है जी, इस वीडियो को मैं यहीं एंड करती हूँ, फिर नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों से मिलती हूँ। अपना खूब सारा ध्यान रखिए, bye bye, take care, lots of love.